जय श्रीमन नारायण दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। घर की सुख समृद्धि के लिए सबसे शुभ महीना वैशाख का महीना माना जाता है। आपको इस महीने में ये कुछ कार्य ज़रूर से करने चाहिए। हिंदू कैलेंडर के अनुसार वैशाख का महीना साल का दूसरा महीना कहलाता है और इस महीने का पुराणों में विशेष महत्व बताया गया है। इस महीने में दान पुण्य करना और पवित्र नदी में स्नान करना विशेष फलदायी माना जाता है। वैशाख का महीना 28 अप्रैल से शुरू हो चुका है और 29 मई तक ये जो महीना है वो चलेगा। शास्त्रों के अनुसार इस महीने में किए गए पुण्य कार्यों का फल कई जन्मों तक मिलता रहता है। इस महीने में विष्णु जी का पूजन विशेष रूप से किया जाता है। तो चलिए जान लेते हैं कि इस महीने में कौन से कार्य करने से शुभ फल की प्राप्ति होती है और समस्त पापों से मुक्ति मिलती है। वैशाख के महीने को शास्त्रों में सबसे पवित्र महीनों में से एक माना गया है और इस महीने में विष्णु भगवान की पूजा विशेष फलदायी मानी जाती है। ऐसा करने से भगवान विष्णु की कृपा दृष्टि सदैव ही मनुष्य पर बनी रहती है। वैशाख के महीने में गरीबों को दान करना सबसे शुभ कार्य माना जाता है। ये कहा जाता है कि इस महीने में दान पुण्य करने से घर में कभी भी आर्थिक हानि नहीं होती और घर धन धान्य से भरा रहता है। इस महीने में अन्न, जल, दूध, फल इन सभी चीज़ों का दान करना चाहिए जिससे कि पुण्य की प्राप्ति होती है। और इस महीने में जहाँ तक संभव हो गरीबों को, ज़रूरतमंदों को, साधुओं को, महात्माओं को, साथ ही ब्राह्मणों को भोजन करवाना चाहिए और उन्हें ज़रूरत की जो है चीज़ें हैं वो दान में देनी चाहिए। वैशाख के महीने में पवित्र नदी के जल में स्नान करना बहुत शुभ माना गया है। इस महीने में हमेशा सूर्योदय से पहले स्नान करें। यदि आप नदी में स्नान नहीं कर सकते तब भी गंगा जल से स्वयं को पवित्र करना बहुत शुभकारी माना जाता है। गंगा जी या फिर किसी भी दूसरी किसी पवित्र नदी में स्नान करना बहुत पुण्यकारी माना गया है, परंतु कुछ परेशानियों की वजह से ऐसा करना संभव नहीं होता है। हम लोग जा नहीं पाते हैं क्योंकि हम बिजी हैं, नौकरी पेशा लोग हैं या फिर किसी और कारण के चलते भी हम नहीं जा सकते हैं, तो भी एक काम ज़रूर से किया जा सकता है कि घर में नहाने के पानी में गंगा जल की कुछ बूंदें मिला करके पवित्र विधिवत पवित्र स्नान करने से भगवान विष्णु की कृपा हमेशा बनी रहती है। पवित्र स्नान करने से पूर्वजों की जो कृपा दृष्टि है वो भी मिलती रहती है। पुराणों के अनुसार भगवान विष्णु को प्रसन्न करने का सबसे अच्छा तरीका सूर्य को अर्घ देना होता है। कहा जाता है कि ऐसा करने से कई जन्मों के फलों के बराबर पुण्य मिलता है। सूर्य नारायण की कृपा प्राप्त करने के लिए प्रत्येक मनुष्य को नियमित रूप से सूर्य मंत्र का उच्चारण करते हुए सूर्य को अर्घ यानी कि जल अवश्य ही देना चाहिए। वैशाख के महीने में तुलसी पूजन भी बहुत शुभ माना जाता है, बहुत ही इसका विशेष महत्व है। तुलसी को विष्णु प्रिया भी कहा जाता है, इसलिए इस महीने में तुलसी पूजन से विष्णु जी की विशेष कृपा दृष्टि प्राप्त होती है। खासतौर पर इस महीने में तुलसी जी को जल चढ़ाएं और दीपक ज़रूर से जलाएं। ध्यान रखें कि घी का दीपक ही अगर आप शाम के समय जलाएंगे तो वो बहुत शुभ माना जाता है। पीपल के वृक्ष में पितरों और भगवान दोनों का वास होता है, इसलिए बैसाख के महीने में विशेष कृपा आपको प्राप्त हो सकती है। इसके लिए आपको पीपल के वृक्ष की पूजा इस महीने में ज़रूर से करनी चाहिए। पूजा भी विशेष रूप से करें, शिवलिंग का जल अभिषेक करें, दूध चढ़ाएं। ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि आती है। बैसाख के महीने में आज यहाँ बताए गए कार्य करने से जहाँ एक तरफ सभी पापों से मुक्ति मिलती है, वहीं घर में सुख सौहार्द का वास होता है और आर्थिक स्थिति भी हमेशा के लिए मजबूत हो जाती है। तो ये वो सारी जानकारी है जो कि बैसाख महीने में आपको ये सारे कार्य करने के लिए बताई गई है। ये जानकारी यहीं तक ही। उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। जो लोग वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर इस तरीके की महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्रीमन नारायण दोस्तों, जय श्री कृष्ण।